नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar, मैं हूं संतोष कुमार। नोवल कोरोना वायरस को लेकर के भारत निर्मित वैक्सीनेशन का कार्य जो शुरू हुआ है, इसको लेकर पूरे देश में उल्लास का माहौल है। किंतु एक वर्ग जिसे आप स्तंभ कहते हैं, जो कोरोना काल में आपके लिए बैरियर बनकर खड़ा था, उसने कभी आपसे कोई सुविधा नहीं मांगा, आपने उसे वंचित कर दिया। इस मुद्दे को लेकर बेगूसराय के पत्रकार संघ श्रमिक के जिला अध्यक्ष शिक्षाविद शालिग्राम सिंह ने पत्र लिखा है। जानते हैं क्या पत्र का मकसद था और क्या चाहते हैं ये।
पिछले लगभग एक साल से पूरे देश का आम आवाम उद्वेलित है, कष्ट में है, पीड़ित है और ऐसे परिस्थिति में सरकारी स्तर से जो प्रयास हुआ वो हुआ ही, प्राइवेट स्तर पर, निजी स्तर पर वैक्सीनेशन का काम शुरू हुआ, बनने का काम शुरू हुआ और लगने का काम भी दो दिन पहले शुरू हुआ। लेकिन दुर्भाग्य है कि एक स्तंभ, आप ठीक है, हम मानते हैं कि डॉक्टर, पुलिस और जो दूसरे सफाई कर्मी, इनको भी आवश्यक है उसमें इंक्लूड करना, उसके साथ ही साथ इन लोगों ने जितना काम किया उतना काम इस देश के पत्रकार, चाहे वो मुफस्सिल के हों, गांव के हों, शहर के हों, कस्बे के हों, तमाम लोगों ने अपने जान को जोखिम में डालकर बिना किसी साधन के, सरकार की ओर से तो छोड़ दीजिए, कहीं से कोई साधन मुहैया भी नहीं हुआ, अपने जो निजी साधन है उसका उपयोग करते हुए हजारों हजार लोगों की मदद की। और जो परिस्थिति पैदा हुई, जो सरकार का काम था, जो जनता के काम थे, इन तमाम कामों में बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया और लोगों को वाकिफ बनाने का काम, लोगों को जानकार करने का काम, लोगों को सतर्क करने का काम मीडिया ने बाखूबी निभाया। लेकिन मीडिया कर्मी को आज जब टीके का समय आया तो उसको छोड़ दिया गया। हमने माननीय प्रधानमंत्री को पत्र लिखा है और उनसे अनुरोध किया है कि तमाम पत्रकार, देश के जो भी पत्रकार हैं, छोटे हों बड़े हों, जो पत्रकारिता से जुड़े हुए हैं, उन तमाम लोगों को, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, सोशल मीडिया हो, टेलीविज़न हो, तमाम लोगों को जल्द से जल्द अपने जो आदेश है उसमें अधिसूचना जारी कर और टीकाकरण का काम करने का काम करेंगे, ताकि आगे आने वाले भविष्य में भी हमारे पत्रकारों का मनोबल बढ़ा रहेगा और वो स्वस्थ रहेंगे, तभी पत्रकारिता कर सकते हैं, तभी सही दिशा निर्देश में काम कर सकते हैं, आपके लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, देश के लिए, सभी के लिए काम कर सकते हैं जब वो स्वस्थ होंगे और जब टीकाकृत होंगे। धन्यवाद।
जो वर्तमान में हम मानते हैं कि प्रथम बैरियर सुरक्षा में जो स्वास्थ्यकर्मी थे वो थे, लेकिन उनके साथ जो उनकी सुविधा थी उस आधार पर जो पत्रकारों को उस समय भी बरना जो कोरोना वॉरियर के टाइम पर भी सुविधा नहीं मिल पाया। और भी आपात स्थिति ऐसी आती है जहां पर हम लोग जाकर खड़े तो होते हैं लेकिन सरकार का सहयोग नहीं मिलता है, उसके लिए क्या कहेंगे आप?
हम ऐसा मानते हैं कि कहने को तो आप जहाँ जाएंगे आपको लोग कहेंगे कि आप चौथे स्तंभ हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका के बाद आप देश में चौथे स्तंभ हैं। वो बात भी सही है। हम जब लिखते हैं, कोई विद्यार्थी अगर कॉपी लिखता है तो उसके एक परीक्षक होते हैं, और हम जब लिखते हैं तो उसके मूल्यांकन करने वाले से लेकर परीक्षा लेने वाले, जांचने वाले हजारों लाखों लोग होते हैं, और हम उस पर खरा उतरते हैं। हम समाज को भी आईना दिखाते हैं, हम सरकार को भी आईना दिखाते हैं। आप अंदाज करिए कि हम अपराधी से भी लड़ते हैं, हम भ्रष्टाचार के खिलाफ भी लड़ते हैं, हम तमाम गरीब, शोषित, पीड़ित, दलित की आवाज़ बनकर हम समाज में काम करते हैं। लेकिन जब वक्त आता है तो न जाने क्यों, चाहे प्रशासक जो भी रहा, हुए भर में भी जो भी रहते हो, किसी दल के रहे हों, लेकिन पत्रकारों के साथ दुरंगी नीति होती है और उनका कोई सुविधा का कोई ख्याल नहीं रहता है कि हम थोड़ी सुविधा भी दें। और जब जरूरत होता है तब आह्वान करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाते हैं, आप उनकी बात को समाज तक रखिए, समाज की बात उन तक पहुंचाइए। इन तमाम बातों में हम लगे हुए रहते हैं, लेकिन कभी-कभी बड़ी निराशा होती है पत्रकारों को कि हम जिस समाज के लिए कर रहे हैं, जिस सरकार के लिए कर रहे हैं, जिस देश के लिए कर रहे हैं, उससे हमको कोई सहूलियत सुविधा नहीं मिल पाती है। इसलिए हम इस बिंदु पर भी माननीय प्रधानमंत्री और सरकार के लोगों से अनुरोध करते हैं कि इसमें पहल कर पत्रकारों की स्थिति को सुधारने का प्रयास करें।
मानवीय संरचना को चलने के लिए सिर्फ बैरियर या प्रशंसा पत्र की आवश्यकता नहीं है। आप प्रशंसा पत्र देते हैं तो सुविधा भी देना हमें जरूरत है। इस प्रकार के जितने भी पत्रकार हैं, हमारे महोदय का आपने देखा कि जो भावना है उस भावना को समझने की जरूरत है और सहयोग करने की जरूरत है। धन्यवाद आपका।